टौफ अबेस लेट लेकर लेकिन नमबो फो की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहते हूँ भी मैं आपको जितने भी लेट अब बताओंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस तोने वाले अगर आपने 4K भी ट्राइग करना है आप कर सकते हो अगर आपने गीम बेस्टिन होने वाले अगर आप तकी काम करने कशकं करो MAX कहोब các Wi-ley Mouse अगर नोट्बॉक होरिजन सबसे पहले में आपको बता देना चाहते हैं अगर इनकी बॉल्ड क्ाल्टी प्ल trafficking इसका डिजाइन वह बहुत ज़्यादा इसको suit करता है, प्लस MI brand है, प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको keyboard पे ज़्यादा काम करना पड़ता है, आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है, creator काम करना है, ज़र developer काम करना, प्लस भी अगर आप gaming वगारा भी करना जाते हो, आप कर सकते हो, विकर्ज आपको graphic card की बात करूँ, आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा, तो specification के according देखा जाए, laptop पूरा loaded देखते हैं को मिल जाते हैं, मैं आपको main specification बदा देता हूँ, थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई, तो यह display की बातों को 14 inch full HD display मिल जाते, जो कि anti-glate display और processor की बातों को I5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं, ग्राफिक आट की बात करूँ, आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है, उप्रेणी जिसनों की बात करूँ, आपको 10 hours का बेंटरी backup परवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, आपको 51,000 के बजट में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाता है, तो यहार मेंट स्पैस्फिकेशन मैंने आपको बता दिया, MI Notebook Horizon के, अभी मैं इसके मानस प्राइंट की भी बात कर लेता हूँ, आपको 8GB RAM तो मिल जाते है, लेकिन आपको 8GB RAM आपको 8GB RAM मिनिमुम बहुत है, अगर आपको इतनी मतलब सहीं लगती है, तो आप इसके और जा सकते हैं, अगर आपको 8GB RAM नहीं सहीं, आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा आप आगे बात करते हैं number 3 की, number 3 की बात करूं, number 3 पर यार मैंने रखा सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपका प्रेट 50,000 से कम है तो ये laptop आपको 45,000 के budget में मिल जाता है, 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं, बहुत अगड़े specification है, मैं आपको बताते तो हूँ सीदी बात करते हैं, हम specification की, तो यार डिस्प्ले की बातों को 40 इंच 4 HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती है, जो की IPS पैनल डिस्प्ले है, प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता, storage की बात करूं, आपको 8 GB RAM मिल जाती है, expandable आप कर सकते हो, पस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD के benefit की अगर मैं बात करूं, तो भई SSD का benefit यह होता है, अगर आप data गरा जल्दी transfer करना जाते हो, तो आपके लिए बहुत benefit करेगी, as comparison किया जाए, HDD के साथ, HDD की MX350 देखने को मिल जाती है, अब battery life की बात करूं, आपको 8 hours का battery life पर वाइड कर देता है, प्राइस की बातों को 45 अंचे लेके 51,000 के budget में, Acer Spire 5 यह specification के साथ देखने को मिल जाएगा, तो यहर main specification मैं आपको बता दिये, Acer Spire 5 के भी, अगर मैं specification के according देखा जो, तो बहुत ज्यादा सही है, भई आपको 45 अंचे budget से लेके 50,000 के budget तक यह laptop देखने को मिल जाता है, तो भई अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, अगर programming करने है, coding करने है, कोई heavy software यूज करना है, video editing करना जाते हो, या gaming करना जाते हो, आप इस फेक कर सकते हो, आपको 2 GB graphic card मिल जाता है, 8 GB RAM मिल जाते है, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16 GB तक, अगर आपने video editing करने है, तो भई मैं आपको recommend करना जाता हो, आपने 16 GB RAM के या minimum चल जाना, उसको upgrade कर लेना, आपके लिए ही benefit होने वाला, अग section में comment कर सकते हैं, जो मैं जोजे Instagram पर मैं सही कर सकते हैं, मैंने link वगरा description box में दिया हूँ है, अभी आगे बात करते है, number 2 की, तो अभी बात करते है, number 2 की, लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ, number 2 and number 1 को, दोनों को मैंने combine कर दिया, विकस दोनों ही laptop, जो वो Acer की आर से ही आते है, इस budget range में Acer बहुत ज़्यादा सही कर रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ, दो laptops के बारे में मैं बात करूँ, Acer Aspire 7 की, and मैं बात करूँ, Acer Nitro 5 की, सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ, भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, अगर आ आपके लिए बैस हो सकता है, Acer Nitro 5 आप जा सकते हो, Acer Nitro 5 की और वो बहुत जाता है, तो अगर आपको गेमिंग करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर आपको office work के लिए चाहिए, मैंने आपको भी बता दिया, अभी बात करते है, दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात क दर लेती है, तो यहां display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती, तो 16 refresh rate यहार average display होती है, इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है, इस चीज को आप दियान में रखना, processor की बातों को i5 19 generation के साथ मेलता है, storage की बात आपको fingerprint वगार भी देखने को मिलेगा, battery की बात करूँ, आपको 7 hours का battery backup provide कर देता है, price की बात करूँ, इसका price आपको 50,000 से लेके 54,000 के बड़र में Acer Spy 7 देखने को मिल जाएगा, तो यहर अभी बात करते है, Acer Nitro 5 की तो display की बातों को 15.6 inch full HD plus IPS panel display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, Acer की बात करूँ, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलेगा, 3500HS के साथ, ठीक है, storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, अपको 32 GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 5 12 GB SSD देखने को मिल जाती, Graphic Card की बातों को GTX 5 650 4 GB मिल जाएगा, उपरेणी सेस्टर की बातों को Windows 10 मिल जाती है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 6 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, आपको 57,000 के बजड़ में इस से नीट्रो फाइप देखने को मिल जाएगा, तो यहर में स्पैसिफिकेशन मैंने आपको दोनों ही लैप्टाप्स के बता यह, मुझे पता है, मैंने जो आपको लैप्टाप बता है, उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है, तो यहर अगर आप एक्स्टाप पी कर सकते हो, तो मैं आपको कहना चाता हूँ, आपके लिए यह दोनों लैप्टाप बहुत तगड़े होने वाले, अगर आ आपके लिए best deal हो सकता है, इस price range में Acer बहुत तगड़ा है, अगर आपका budget 30,000 होता है, तो मैं आपको लिनोवो लैप्टाप के और जाने को कहा था, विकॉस उतने price range में लिनोवो बहुत तगड़ा कर रहा है, लेकिन अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है, इस price range में A लैपटाप बहुत जादा तगड़े हैं, तो अभी मैंने आपको top 4 लैपटाप बता दिया, जो कि आपके लिए perfect deal हो सकता है, अगर आप कोई भी heavy software यूज़ करना जाते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, आफिस बर के लिए चाहिए, प्रोग्रामिंग करना है, जागर आपने as a creator काम करना, as a developer काम करना, जा कोई भी loaded file पर काम करना, आप सबी के लिए, जो मैंने आपको laptop बता है, वो बहुत अगड़े होने वाले है, तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी बेच्छे लगी यार वीडियो को लाइक क जाती है, तेंक यू